हेलो इंजीनियर्स, मैं हूं इंजीनियर विशाल यादव, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Civil Pitamah civil engineering training institute. दोस्तों आज हम लोग यहां पे बात करेंगे how to calculate 9 inch by 9 inch column concrete volume. दोस्तों यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे अगर आप अपना घर बनवा रहे हैं, अगर अपने घर में आप 9 बाई 9 का कॉलम दे रहे हैं तो उसमें कितने आपकी कंक्रीट की ज़रूरत पड़ेगी और दोस्तों वहाँ पे सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट को कितना आपको मंगाना है तो मार्केट से, उसके बारे में आज हम लोग यहाँ पे बात करेंगे और कैलकुलेशन करेंगे। तो आइए हम दोस्तों कैलकुलेशन करते हैं। जैसा कि गिवन डेटा देखते हैं कि हमें गिवन डेटा क्या दिया हुआ है। जैसे आपके सामने साइज ऑफ कॉलम, आपका साइज ऑफ कॉलम जो है आपका ये जो कॉलम है इसका जो साइज है ये दिया है आपका nine inch by nine inch. ये nine inch by nine inch का आपका यहाँ पे साइज ऑफ कॉलम है। और दोस्तों हाइट ऑफ कॉलम जो है ये आपका 10 फीट है। जैसा कि आपका ये हाइट ऑफ कॉलम 10 फीट हो गया और कॉलम की जो साइज है 9 बाई 9 है, यानी 9 इंच बाई 9 इंच। और यहाँ पे जो ग्रेड ऑफ कंक्रीट यूज़ हो रहा है इसमें एम ट्वेंटी का हो रहा है, एम ट्वेंटी का ग्रेड का कंक्रीट यूज़ हो रहा है। जैसा कि आपका जान रहे हैं एम ट्वेंटी का आपका जो वहाँ पे रेशियो होता है one is to one point five is to three, यानी कि वो एक डेढ़ तीन, एक आपका यहाँ पे दोस्तों ये सीमेंट हो जाएगा, डेढ़ आपका यहाँ पे सैंड हो जाएगा और तीन आपका यहाँ पे एग्रीगेट हो जाएगा। तो दोस्तों आइए हम अब कैलकुलेशन करते हैं। Calculation for volume of concrete, कि हमें कंक्रीट की यहाँ पे वॉल्यूम को कैलकुलेशन करते हैं। उसके बाद हम कैलकुलेशन करेंगे कि हमें कितना सीमेंट और सैंड मंगवाना है और एग्रीगेट के साथ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई भी आपका वीडियो पहले आती है तो नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे। तो दोस्तों आइए हम कैलकुलेशन करते हैं। So firstly we convert the size in column into feet. अगर आपका साइज दिया हुआ है इंच में तो उसको फीट में हम कन्वर्ट करते हैं। तो फीट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, as we know that one feet equal to twelve inch. आप सभी को पता है, एक मेसन को भी पता होता है कि अगर वो काम करवा रहा है तो एक फीट में आपका 12 इंच होता है। तो बारह, एक फीट में आपका 12 इंच हो गया, लेकिन आपका कॉलम कितना दिया हुआ है nine inch by nine inch. तो उसको हम कन्वर्ट करते हैं फीट में। तो फीट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, कॉलम साइज आपका nine inch by nine inch है, तो आपका फीट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, बस आपको नाइन बाई ट्वेल्व कर देना है, क्योंकि एक फीट में आपका होता है वहाँ पे 12 इंच। तो आपका यहाँ पे कॉलम है आपका यहाँ पे 9 इंच का, तो नाइन बाई ट्वेल्व हमने यहाँ पे कर दिया है। 9 इंच का आपका कॉलम है, 12 हमने यहाँ पे फीट में कन्वर्ट करने के लिए उसे डिवाइड कर दिया है 12 से। तो आपका जो निकल के आ जाएगा यहाँ पे 0.75 फीट, यानी 0.75 फीट आपका दोस्तों यहाँ पे आ गया है हमारा 9 इंच का वैल्यू, अगर हम उसको फीट में कन्वर्ट किए हैं। तो फीट में कन्वर्ट कर दिए हैं तो अब यहाँ पे हम उसका कैलकुलेशन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं आपका ये कॉलम है nine inch by nine inch का कॉलम हो गया है, 10 फीट आपकी यहाँ पे इसकी हाइट दी हुई है। तो जब इसको हम कन्वर्ट करेंगे आपका nine inch by nine inch को हम निकालेंगे स्क्वायर फीट में तो आपका 0.75 point into zero point seven five feet को जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका वैल्यू निकल के आ जाएगा 0.562 स्क्वायर फीट, यानी जीरो पॉइंट पाँच सौ बासठ स्क्वायर फीट आपका यहाँ पे nine inch by nine inch की वैल्यू आ गई है। तो अब दोस्तों हमको यहाँ पे निकालना है उसके वॉल्यूम का कि हमें कंक्रीट वॉल्यूम कितना लगेगा। तो ये हमारी स्क्वायर फीट में आ गई, ये आपका क्रॉस सेक्शन एरिया निकल के आ गया। अब हमके इसको वॉल्यूम में निकालना है, तो वॉल्यूम में निकालने के लिए क्या हमें ज़रूरत पड़ती है, जैसा कि आप जानते हैं आपका length into width into height. तो लेंथ आपका ये नाइन इंच हो गया, विड्थ भी आपका नाइन इंच हो गया और यहाँ पे हाइट इसकी टेन फीट दी हुई है। तो इसके सहारे से आप आसानी से निकाल लेंगे और जानते भी हैं। तो दोस्तों निकालते हैं, क्या करते हैं, यहाँ पे कॉलम हाइट आपका टेन फीट दिया हुआ है। तो वॉल्यूम निकालने के लिए फॉर कंक्रीट वॉल्यूम के लिए आपका यहाँ पे छोटा सा फॉर्मूला हो गया, cross section area into height of column. तो क्रॉस सेक्शन एरिया आपका कितना निकल के आ गया है यहाँ पे 0.562 स्क्वायर फीट। तो दोस्तों ये आपका क्रॉस सेक्शन एरिया निकल के आया था। फिर भी हम यहाँ पे देखते हैं 0.75 ये आपका लेंथ और ये आपका विड्थ 0.75 फीट और दोस्तों यहाँ पे हाइट आपका 10 फीट दिया हुआ था। तो दोस्तों इसको जो आप कैलकुलेट करेंगे तो आपका निकल के आ जाएगा वैल्यू यहाँ पे 5.625, यानी पाँच दशमलव छः सौ पच्चीस क्यूबिक फीट आपका यहाँ पे वॉल्यूम निकल के आ जाएगा कंक्रीट का। लेकिन ये आपका वेट वॉल्यूम है, क्योंकि आप जब भी काम कर रहे हैं वहाँ पे कॉलम का पोरिंग करते हैं तो उसमें आप वाटर ऐड करके तभी तो कंक्रीट बनाते हैं, कंक्रीट से को बना दिए हैं। तो अब दोस्तों हमको इसको वेट वॉल्यूम निकाल लिए हैं। अब हमें यहाँ पे जब मार्केट से मंगाते हैं कोई भी मटेरियल तो हमें ड्राई फॉर्म में होता है। तो ड्राई फॉर्म में मंगवाने के लिए जैसा कि आपको पहले भी कई बार हमने बताया है, फिर भी बार बार हम आपको बता देते हैं कि ड्राई कोफिशिएंट फैक्टर 1.54 से हम वहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं। 1.54 कहाँ से आया और कैसे आया, तो दोस्तों इसके बारे में हमने लाइव सेशन भी बनाया था और हमारे प्लेलिस्ट में एक वीडियो भी पड़ी हुई है, तो आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में हम उसका यहाँ पे दे देंगे आपको लिंक, ताकि आप वहाँ से भी आसानी से देख सकते हैं। तो आइए हम इसको कैलकुलेट करते हैं ड्राई फॉर्म में। तो फॉर यहाँ पे क्या बताया गया, for find out the quantity of cement, sand and aggregate, convert wet volume into dry volume, multiply with dry coefficient factor. तो सेम वही बात है जैसा कि हमने जो आपको बताया है कि आपको ड्राई कोफिशिएंट फैक्टर 1.54 से यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। दोस्तों 1.54 हम केवल कंक्रीट फॉर्म में ही लेंगे, जब हम वहाँ पे मोटार फॉर्म होता है तो वहाँ पे 1.33 और 1.34 लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करने के लिए हमने क्या करना है, यहाँ पे 1.54 से आपका जो वेट वॉल्यूम आया है 5.625 को हमने मल्टीप्लाई किया है, तो हमारा टोटल वॉल्यूम निकल के आ जाएगा यहाँ पे 8.6625 क्यूबिक फीट। दोस्तों 8.6625 यहाँ पे आपका क्यूबिक फीट में वॉल्यूम निकल के आ गया है। अब इसके आप यहाँ पे ये आपका निकल के आ गया कि हमें कितना यहाँ पे इसके आधार पे हमें कितना मंगाना होगा सीमेंट सैंड और एग्रीगेट। तो आइए हम सीमेंट सैंड और एग्रीगेट को निकालते हैं। Calculation for quantity of cement sand and aggregate. तो हम पहले सीमेंट निकालते हैं। तो सीमेंट निकालने के लिए क्या करते हैं, का आपका फॉर्मूला है, जैसा कि इसके पहले भी हमने एक वीडियो बनाई थी, पूरा डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे हमने वहाँ पे डिस्क्राइब करके बताया था कि फार्मूला में क्या क्या यूज़ होता है और कैसे वहाँ पे मंगाते हैं। तो दोस्तों उसको आप जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। यहाँ पे जैसा कि सीमेंट के लिए हमने क्या करना है, one by five point five into आपका दोस्तों यहाँ पे आपका जो ड्राई वॉल्यूम आया था उससे मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे वन आपका क्या हो गया, सीमेंट का जो वहाँ पे रेशियो होता है, यहाँ पे हम एम ट्वेंटी ग्रेड का हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं कंक्रीट। तो एम ट्वेंटी का हमारा यहाँ पे जो रेशियो होता है यानी मिक्स रेशियो है one raise to one point five raise to three, यानी जब उसको आप प्लस करेंगे, सबको सम करेंगे तो आ जाएगा आपका फाइव पॉइंट फाइव। तो वही हमने सेम किया है, वन आपका रेशियो ऑफ सीमेंट हो गया, फाइव पॉइंट फाइव आपका यहाँ पे सम ऑफ मिक्स रेशियो हो गया, और ये आपका दोस्तों जो आपका ड्राई वॉल्यूम निकल के आया है कंक्रीट का वो हो गया। तो जब आप इसको करेंगे तो आपका निकल के आ जाएगा one point five seven five cubic feet. ये दोस्तों इतना आपका यहाँ पे सीमेंट लगेगा। लेकिन दोस्तों सीमेंट लगेगा इतना, आप सोचेंगे अब तो हमें बैग में मंगाना है या केजी में पता होता तो निकाल लेते हैं। तो उसको करने के लिए सेम चीज़ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आपका सेम चीज़ है। वहाँ पे इन बैग्स में मंगाने के लिए आपको क्या करना होता है, 1.575 क्यूबिक फीट आपका ये वॉल्यूम आ गया, आपको वहाँ पे सेम करना है। बैग आपका one volume of bag cement का जो वॉल्यूम होता है आपका क्यूबिक फीट में होता है 1.23 आपका ये होता है आपका one volume of one bag cement का क्यूबिक फीट में। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सेम वही किया है हमने, 1.575 क्यूबिक फीट आपका ये जो सीमेंट का आपका वहाँ पे वॉल्यूम आया था उसको हमने वन बैग ऑफ सीमेंट के वॉल्यूम से हमने यहाँ पे डिवाइड कर दिया है। तो आपका दोस्तों निकल के आ जाएगा 1.28 बैग्स आपका सीमेंट, यानी कि इतने बैग्स के रिक्वायरमेंट की आपको वहाँ पे सीमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी 1.28 यानी आपको टू बैग्स को वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि जैसा कि इसमें बताया भी गया है वन बैग सीमेंट के वॉल्यूम जो होता है आपका 1.23 होता है, उसी से हमने वहाँ पे डिवाइड किया हुआ है। और दोस्तों अगर आपको केजी में मंगाना है तो केजी में मंगाने के लिए हमें क्या करना है दोस्तों, आपका जो वॉल्यूम निकल के आया है बैग्स में उसको हमें यहाँ पे आपका वन बैग ऑफ सीमेंट का जो वहाँ पे वेट होता है, वन बैग ऑफ सीमेंट का वेट आपका 50 केजी होता है, आप सभी जानते हैं, उससे हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया है तो आपका निकल के आ जाएगा 64.02 केजी आपका यहाँ पे वॉल्यूम निकल के आ गया बैग में, और दोस्तों यहाँ पे केजी में, और आपका यहाँ पे सीएफटी में भी यानी क्यूबिक फीट में भी निकल के आ गया है। तो दोस्तों तीनों फॉर्म में अगर आपको करना हो तो आप यहाँ से आसानी से जान सकते हैं। अब हम बात करते हैं सैंड की। हमें सैंड मंगानी हो तो सैंड को हमें कैसे कितनी ज़रूरत पड़ेगी, तो आपका दोस्तों यहाँ पे सैंड का जैसा कि हमने सेम फॉर्मूला बताया था, एम ट्वेंटी ग्रेड का हम यहाँ पे कंक्रीट यूज़ कर रहे हैं, तो आपका सीमेंट का जो वहाँ पे रेशियो था यानी एम ट्वेंटी ग्रेड की आपको जो कंक्रीट होती है one raise to one point five raise to three होती है, वन आपका सीमेंट होता है, आपका वन फाइव फाइव वहाँ पे दोस्तों सैंड होता है, थ्री आपका एग्रीगेट होता है। तो यहाँ पे आपका जो सेम है, हमने मिक्स रेशियो जो आपका रेशियो था वन पॉइंट फाइव था और फाइव पॉइंट फाइव आपका सम ऑफ मिक्स रेशियो हो गया। और आपका ये जो ड्राई वॉल्यूम आया था वहाँ पे जो आप कन्वर्ट करके वहाँ पे वॉल्यूम निकाले थे, तो दोस्तों आपका 8.6625 आया था। जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों आ जाएगा आपका 2.362 क्यूबिक फीट आपको यहाँ पे इतने सैंड की ज़रूरत पड़ेगी।
वन कॉलम बनवाने के लिए अगर आप कंक्रीटिंग कर रहे हैं एक सिंगल कॉलम का, दोस्तों 10 फीट उसकी हाइट होगी और 9 बाई नाइन का कॉलम है तो आपका 2.36 क्यूबिक फीट आपका यहाँ पे सैंड की ज़रूरत पड़ेगी। और हम बात करते हैं अब एग्रीगेट की, हमें कितनी एग्रीगेट की वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। तो एग्रीगेट मंगाने के लिए हमें क्या करना है, सेम फॉर्मूला है आपका, ratio of aggregate upon sum of mix ratio into dry volume जो आपका निकल के आया है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोस्तों आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा निकल के सेम हमने वही किया हुआ है, वो निकल के आया है 4.725 क्यूबिक फीट आपका वहाँ पे एग्रीगेट मंगाना पड़ेगा। दोस्तों आप देख लिए इस तरीके से कि आपका अगर 9 बाई नाइन का कॉलम है और आपका वहाँ पे 10 फीट हाइट है तो आपको कितने सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट की ज़रूरत पड़ेगी और आपको कितना वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट लगेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपके घर में अगर 9 बाई नाइन का कॉलम है, जितने आपके कॉलम्स आ रहे हैं उससे आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो आप आसानी से निकाल लेंगे कि कितने सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट से आपकी ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों इसी के साथ विदा लेते हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। जय हिंद, जय भारत।